सोते वग बच्चों का मुखोल के सोना या खराटे लेना या ये बहुत ही नॉर्मल चीज है नहीं बच्चों में मेजरली रेस्पिरेशन ये नाख से ही होना चाहिए अगर वैसा नहीं हो रहा है बच्चे को नाख से सास लेने में कुछ दिक्कत हो रही है मतलब उसके नीचे कुछ तो causative agent है जो हमें ढूनना पड़ेगा बच्चा बहुत यंग एज में मुझ से सास लेता है तो बहुत दात-related या oral cavity-related problem उसको हो सकती है जैसे कि दातों का टेडा-मेडा होना जो ग्रोथ अल्टर होना ये सब बहुत ही severe consequences हो सकते है जिसके वज़े से आगे जाके बच अपने पास बहुत सारे appliances है जिसके early usage के वज़े से आगे होने वाले consequences हम avoid कर सकते है उस ग्रोथ को redirect कर सकते है अधित जानकारी के लिए हमसे संबड़ की लिए